Full Adder. अब हम पढ़ेंगे Full Adder. तो Full Adder हमारा थ्री बिट बाइनरी नंबर्स को ऐड करने के लिए यूज़ किया जाता है। Half Adder हमारा दो बिट बाइनरी नंबर्स को ऐड कर रहा था, Full Adder हमारा थ्री बिट बाइनरी नंबर्स को ऐड करेगा। थ्री बिट बाइनरी नंबर्स कैसे हो सकते हैं, मैंने यहाँ लिखा है कि हो सकता है तीनों ही ज़ीरो हो, हो सकता है कि सी वन हो, मतलब इस तरह से इसके एट कॉम्बिनेशंस हो सकते हैं। हमने एट कॉम्बिनेशंस लिख लिए हैं। अब हम इसको ऐड करेंगे, सब हम इसको डिज़ाइन करेंगे आगे जाके, लेकिन सबसे पहले इसकी Truth Table बनानी पड़ेगी, फिर उससे इक्वेशन लिखेंगे और फाइनल स्टेप हम इसे डिज़ाइन करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी इसको ऐड कर लेते हैं। तो ऐड इस तरह से करेंगे कि पहले दो नंबर्स को ऐड करेंगे, उसके बाद उससे थर्ड नंबर को ऐड करेंगे। ठीक है, तो ज़ीरो और ज़ीरो को ऐड किया तो ज़ीरो आएगा, और उससे ज़ीरो को ऐड किया तो ज़ीरो ही आएगा। It means हमारा सम भी ज़ीरो होने वाला है और कैरी भी ज़ीरो ही होने वाला है। आगे चलते हैं, ज़ीरो और ज़ीरो को ऐड करेंगे तो ज़ीरो ही आएगा, और ज़ीरो और फिर वन को ऐड करेंगे तो हमारा सम वन आएगा और कैरी हमारा ज़ीरो आएगा। ठीक, फिर उसके बाद आगे चलते हैं, तो अगर हम ज़ीरो और वन को ऐड करेंगे तो हमारा वन आएगा, और वन और ज़ीरो को ऐड करेंगे तो हमारा वन ही आने वाला है, यानी सम हमारा वन आएगा, कैरी हमारा ज़ीरो ही रहेगा। ठीक, अब हम नेक्स्ट स्टेप में चलते हैं, यानी ज़ीरो और वन को ऐड करेंगे। यहाँ पे हम ज़ीरो और वन को ऐड किया तो हमारा क्या आएगा, वन। अब हम उस वन से इस वन को ऐड करेंगे तो क्या आएगा हमारा, अगर हम वन और वन को ऐड करेंगे तो मैंने लास्ट बताया था कि हमारा सम ज़ीरो आएगा और कैरी हमारा वन आएगा। तो यहाँ हमारा सम ज़ीरो आएगा और कैरी हमारा वन आएगा। ठीक, आगे चलते हैं, वन और ज़ीरो को ऐड करेंगे तो वन और ज़ीरो वन, और उसमें भी ज़ीरो ऐड किया तो वन, यानी सम हमारा वन ही रहेगा और कैरी कुछ भी नहीं आएगा। ठीक, आगे चलते हैं, वन और ज़ीरो वन, और उस वन में वन को ऐड किया तो क्या आएगा, सम ज़ीरो आएगा और कैरी वन आएगा, जो कि मैंने लास्ट में बताया था अभी। तो सम ज़ीरो और कैरी हमारा वन। आगे चलते हैं, वन और वन को ऐड करेंगे तो सम हमारा क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। वन और वन को ऐड किया सम ज़ीरो आएगा और कैरी वन आएगा। अब जो सम था हमारा ज़ीरो, उसमें हमें अगेन ज़ीरो को ऐड करना है, तो हमारा सम तो ज़ीरो ही रहेगा, कैरी हमारा सॉरी हाँ सम हमारा ज़ीरो ही रहेगा, कैरी हमारा वन आएगा। तो सम हमने ज़ीरो लिख लिया, कैरी हमारा वन है। आगे चलते हैं, वन और वन को ऐड करेंगे तो हमारा क्या आएगा, वन और वन को ऐड किया तो हमारा ज़ीरो हमारा सम आया और कैरी हमारा वन आया। अब हमें सम में अगेन वन को ऐड करना है, यानी सम हमारा ये था, इसमें अगेन वन को ऐड किया तो हमारा सम क्या आया, वन आया, और यहाँ हमारा सम भी वन है और कैरी भी वन है, तो सम भी वन और कैरी भी वन। ओके, तो अब हमारी ये Truth Table कुछ इस तरह से रेडी हो गई है। अब हमें क्या करना है, इसकी इक्वेशन लिखनी है और उसी इक्वेशन से हम इसको डिज़ाइन करेंगे। तो इक्वेशन सॉल्व कर लेते हैं। सबसे पहले हम सम के लिए इक्वेशन लिखना शुरू करते हैं। तो सम की इक्वेशन क्या हो सकती है, वही लेंगे हम जहाँ भी हमारा वन है, यानी जहाँ भी हमारी बिट हाई है हम उसके इनपुट्स को लेंगे। यानी हमने उसके इनपुट को लिया ए, तो यहाँ पे हमारा ये हाई है सेकंड नंबर वाला, तो हम इसको लेते हैं। तो यहाँ हमारा क्या है, ये ए बार है, बी बार है और सी है। ए बार हमने क्यों लिया, क्योंकि यहाँ पर ज़ीरो है, और और बी बार हमने लिया क्योंकि यहाँ भी ज़ीरो है, और सी हमने इसलिए लिया क्योंकि यहाँ पर कोई ज़ीरो नहीं है। ठीक, आगे हम चलते हैं, ऐड करते हैं। अगला क्या है, यहाँ पर थर्ड नंबर पे वन है, यहाँ देख लेते हैं, यहाँ आएगा A bar B C bar, तो यहाँ लिख लेते हैं A bar B C bar. Next add करते हैं, नेक्स्ट हमारा कहाँ है, यहाँ पे हम इसको ऐड करेंगे तो ये आएगा हमारा A B bar C bar, तो ए बी बार और सी बार प्लस आगे चलते हैं इस वाले सबसे लास्ट वाले पे, तो ये हमारा क्या आने वाला है, A B C, simple A B C आ गया। अब हम इस सबको सॉल्व करेंगे क्योंकि ये बहुत ही एक लंबी इक्वेशन है, इसके थ्रू तो हम कोई सर्किट डिज़ाइन कर नहीं सकते, लॉजिक सर्किट, तो हमें क्या करना पड़ेगा, इसको थोड़ा सा ओपन करना पड़ेगा और शॉर्ट करना पड़ेगा। ठीक है, तो हम इसे शॉर्ट करेंगे। तो हम चलते हैं पहले इन दोनों को सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो इन दोनों में हमारा कुछ कॉमन है, ए बार इन दोनों में कॉमन है, तो हमने ए बार अगर कॉमन ले लिया तो क्या बचेगा, B bar C plus B C bar, okay plus अब हम इन दोनों में कॉमन लेंगे, इन दोनों में क्या कॉमन है, ए, तो इन दोनों में हमने ए कॉमन ले लिया तो क्या बचा हमारा, B bar C bar plus B C. ठीक, अब हम आगे सॉल्व करते हैं। अब आगे हमें क्या दिख रहा है कि ये जो इक्वेशन है B bar C plus B C bar, ये तो कुछ एक्सॉर की इक्वेशन है, तो एक्सॉर के लिए हम इक्वेशन को शॉर्ट करने के लिए हम इसे बी एक्सॉर सी लिख सकते हैं, क्योंकि ए अगर ए और बी होते हैं इनपुट्स तो हम इसे ए एक्सॉर बी लिख देते। अभी यहाँ पे हमारा बी और सी है तो हम इसे बी एक्सॉर सी लिख सकते हैं। ठीक, आगे चलते हैं, आगे हमारा क्या है, ए, और ये जो इक्वेशन है B bar C bar plus B C, ये हमारी एक्सनॉर की इक्वेशन है, तो हम इसे लिखेंगे बी एक्सॉर सी का बार। एक्सनॉर की इक्वेशन को हम इस तरह लिख सकते थे। ठीक, अब हम इसके फर्दर आगे चलते हैं, तो आगे क्या है, अब हमारी इक्वेशन फिर से सॉल्व होगी, यानी ए बार इस होल को अगर हम एक्स मान लें और इसको हम एक्स बार मान लें, क्योंकि क्या ये एक्स है तो ये एक्स बार हो गया, तो A bar X plus A X bar किस चीज़ की इक्वेशन हुई, ए एक्सॉर की इक्वेशन, एक्सॉर की इक्वेशन हो गई है, तो ये ए बार एक्स लिख लेते हैं इसको प्लस ए एक्स बार, तो ये तो एक्सॉर की इक्वेशन यानी ए एक्सॉर एक्स लिख सकते हैं इसको। ठीक, अब हमारा एक्स क्या था, एक्स हमारा बी एक्सॉर सी है, तो इसे ओपन कर लेते हैं, यानी A XOR B XOR C, यानी इसकी इक्वेशन कुछ इस तरह से आ गई, सम की इक्वेशन। तो ये है हमारी सम की इक्वेशन। ठीक, अब हम इसके बाद ये सॉल्व नहीं होगी, हम इसे सॉल्व नहीं करेंगे। अब हम आते हैं हमारी कैरी की इक्वेशन पे। कैरी की इक्वेशन कैसे हो सकती है, तो कैरी में भी जहाँ भी हाई है हम उनको ही लेंगे। तो पहला हाई हमारा यहाँ पर है तो हम इसको लेंगे A bar B C, okay. फिर हमने सेकंड वाला लिया तो ये है हमारा ए बी बार सी, यानी A B bar C plus इसको लेंगे हम ए बी सी बार, यानी ए बी सी बार। अब फोर्थ सबसे लास्ट हमारा ए बी सी है, ए बी सी, इसमें भी लेते हैं हम, इसको भी सॉल्व करेंगे आगे। तो इन दोनों में क्या कॉमन है हमारा, इन दोनों में हमारा सी कॉमन है, तो हमने सी को कॉमन ले लिया तो हमारा क्या बचेगा, A bar B plus A B bar. आगे चलते हैं, इन दोनों में हमारा क्या कॉमन है, ए बी कॉमन है और बचेगा क्या, सी बार प्लस सी, ठीक। तो ये किसकी इक्वेशन हो गई, फिर से एक्सॉर की इक्वेशन हो गई। तो एक्सॉर की इक्वेशन मीन्स हम इसे ऐसे लिख सकते हैं ए एक्सॉर बी, और हम इसे कैसे लिख सकते हैं, ये जो सी बार प्लस सी है ये हमारा वन हो जाएगा। सी बार प्लस सी यानी किसी को भी अगर उसके बार से ऐड करो किसी भी नंबर को, चाहे वो ज़ीरो हो या वन हो, उसके बार से अगर ऐड करोगे तो वन ही आएगा। ओके, तो यहाँ हम अगर ए बी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ए बी ही आने वाला है। तो ये हो गई हमारी कैरी की इक्वेशन। अब हमें इसके थ्रू लॉजिक सर्किट अपना यानी हाफ Full Adder का लॉजिक सर्किट डिज़ाइन करना है, तो डिज़ाइन कर लेते हैं। सबसे पहले हमारा हमें दिख रहा है यहाँ ए एक्सॉर बी है, तो ए एक्सॉर बी के लिए यानी हमें एक XOR Gate चाहिए होगा जिसके इनपुट्स क्या होने चाहिए, ए और बी होने चाहिए। यानी इसके इनपुट अगर ए और बी हैं तो यहाँ हमारे आउटपुट पे हमें ए एक्सॉर बी मिल जाएगा। ठीक, आगे चलते हैं। अब हमारा इसके बाद A XOR B XOR C है, यानी कुछ ऐसा होना चाहिए, ये हाँ हमारा इनपुट में जो आउटपुट होगा वो हमारा ए एक्सॉर बी आ जाएगा। यानी हमें क्या चाहिए, एक सी सी इनपुट चाहिए जो कि हम आगे एक और XOR Gate में इनपुट करें और यहाँ पे हमें आउटपुट में मिलेगा A XOR B XOR C. कैसे A XOR B XOR C मिला, क्योंकि हमने इन दोनों को अगर एक्सॉर किया तो हमारा ए एक्सॉर बी आया आउटपुट में, फिर हमने एक सी इनपुट और दिया था तो इसका इसको क्या हुआ, ये हमारा ए एक्सॉर बी और इसका भी एक्सॉर सी। ओके, तो ये हमारा सबसे लास्ट में आउटपुट आ गई जो कि हमारी सम की इक्वेशन थी। ठीक है, अब हमें कैरी के लिए भी करना है, तो कैरी के लिए क्या है हमारा, सबसे पहले ए इंटू बी है तो ए इंटू बी ही ले लेते हैं सबसे पहले। ये हमारा ए है और ये हमारा बी है, तो यहाँ हम अपना एक AND Gate लगा लेंगे। ठीक, ये हो गई हमारी ए बी, और आगे क्या है हमारा C into A XOR B, तो ए एक्सॉर बी है तो यानी ए एक्सॉर बी तो हमारा यहाँ है, लेकिन इसको सी से मल्टीप्लाई करना है। ठीक है, यानी इस अगर हम इसके आउटपुट से लगाएं एक, तो यहाँ से अगर हमने आउटपुट आएगी तो यहाँ पर एक ए एक्स और बी आने वाली है, और ये जो आउटपुट है हमारी ये सी वाली, ये अगर हम इससे एक AND gate connect कर दें तो यहाँ पे हमें ये हमारा क्या था, ए एक्स और बी है क्योंकि यही वायर यहाँ कनेक्ट है और यहाँ हमारा सी है। और अगर हम इसको आउटपुट में करेंगे AND gate कर, तो AND gate क्या करता है, दोनों को मल्टीप्लाई कर देता है, यानी ये मल्टीप्लाई करेगा तो आउटपुट में हमें क्या मिलने वाला है, C into A X O R B मिलने वाला है, ठीक। और इसके आउटपुट में हमें क्या मिलने वाला है, ए बी, यानी ए ये है बी ये है, तो आउटपुट में हमें क्या मिलने वाला है, ए इंटू बी। अब हमें क्या करना है, इन दोनों को ऐड करना है। तो ऐड करने के लिए हम क्या यूज़ करते हैं, OR gate. OR gate हम एक यहाँ पे एक OR gate लगा देंगे तो जो भी हमारा आउटपुट पे आ रहा है, यानी C into A X O R B plus A B, तो यहाँ आ जाएगा हमारा C into A X O R B plus A B. ये हमारा कैरी की इक्वेशन हो गई, ठीक, कैरी, ओके।